प्यार से देख ले तो ये दुनिया छोड़ तू मेरी रूह में तू बसा है, हर सोच में तू सजा है, जो तू प्यार से देख ले तो, ये दुनिया छोड़ तू रभावे की करा, सोणिये सुन जरा, तिरे इश्की.. फाफिर, तुम्हेर कितना टाइम लगेगा, डाइनिंग हॉल में ममी डाड वेड कर रहे बस आगया तुम जाओ में आरहा हु अचा बस यह मैंने रख दिया है तुम यहाना जाओ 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 यह आज जिनको भी बता चलेगा के फाखर खान ने क्या हलीम बनाई है यह और जनाब यह आगई आपकी गर्मा गरम हलीम यह जाओ यह जाओ यह जाओ मैरम आपका बलाव प्रामिस ने बनाए है So here we go तो बेकिंग नूस इस दिस कि मेरी तरफ से आप पास हैं यास सो बहुत बहुत मुबारिक खौब एक सेकंड नन्य चाहिदा भूल रहा है आपने कहा तके फाइनल फैस्टा मेरा होगा याया बिलकुल मुझे याद है तो क्या आपको बलाओ पसंदिया है मेरी तरफ से जस पास फकरू आप शुक्राश अब अगर आपकी अम्मी को कोई इतराज नहीं तो हमारे घार आए पहले माफी मांगें और फिर पपी का रिष्टा माफी फिर रिष्टा हलीम पास कर देब अगो जी मेरा तुम भी बैठो ना काओ अब तो पास हो गए मैं जानती हूँ जो भी हुआ बहुत गलत हुआ उसी गलत फेमी को दूर करना चाहते हैं हम ममी और डैट की तरफ से आप दूरों से माफी मांती हूँ का सब्सक्राइब भी केश कम अएंटी प्रीज आटी, माफ करदे ना प्रीज, प्रीज माफ करादे ओरहे, मेरी दॉर्लानyinَّ मेरा बचिछा दोहें जिए मांग रही हूँ मृ? माफिय मांगने की कोई जरूरत नही है शब्बो जी आये माफी मांगे और बस हरिष्टा अमनीब प्लीज माफी तराफी को छोड़ते हैं देखें तुसे वो बचारी कि भी परेशान लग रही है हम आज इसके खरिष्टा लेके चलते हैं प्लीज अम्मी अम्मी माना कि अभी ये आपके फखरों की धुलन नहीं है लेकिन अटलीस इसकी पसंद तो है न बीली जी छोड़े हैं माफी तराफी शब्बो जी को हराल में माफी तो मांगनी होगी अम्मी मेरी प्यारी अम्मी ये माफी तराफी का चकर को छोड़े ना कोई और रास्ता निकाले प्लीज अम्मी कोई तो रास्ता निकाले ये प्लीज कोई रास्ता निकाले प्लीज निली जी निकाले ना कोई रास्ता प्लीज आउंटी, कोई रास्ता निकाल लेना प्लीज मेरे साथ शेलो पप्पी बेटा, ये तुम्हारे लिए किया सर्मुत थी आउंटी, थांक यू रख लो बेटा, बतने फिर हम कभी मिले ना मिले एसा क्यों बोल रही है आप आटी? ये ये ऐसा क्यों बोल रही है? पतानी ऐसा क्यों बोल रही है? क्यों बोल रही है ऐसा? पतानी क्यों बोल रही है? पपी तुम्हे ये अपने माबाब को छोड़कर फखरू से शादी करनी हो तुम्हे कबूल है? नहीं न, बिलकुल इसी तरह मुझे भी अपनी बेज़िती कबूल नहीं है जो तुमारी मा नहीं की एक दफ़ा नहीं दो दफ़ा चले खलत फहमी सही सही दूसरी बार भी गये हम लेकिन तुमारी मा नहीं टिका के हमारी बेज़िती की बस दक्के देने बाकी रहे गए थे तीसरी बाहर नहीं अब फैसले तुमारे हाथ में है तुम्हें फखरू से ज्यादा मुहबत है या फिर मुहबत कितनी असानी से हो जाती है जुबाग लेकिन इसको पालेना उतर ही मुश्किल हो तुम्हें जो शरायत मेरे और तुमारे पेने से निगादीन उसके बाग तो मेरा और तुमारे एकोना ना मौम किन सहाथ तुम्हों, हम भाग की शादी कट लिता है हाँ हाँ, बाग तो सकते हैं ना और कहीं दूर जाएके अपनी छोडी से दुनिया भी बसा सब्सक्राइए लेकिन तुम जाती हो तुमारे पेने समसे कितना प्यार कर तुम्हें सारी जिंदगी दिया के मैपाला तुम्हें पोसा बढाया लिखाया बढाया किया है इसका बिल्गन है अब तुम्हें से चील तुले जाहें जाएंगे यह होगा अज़ोगा तुम्हें अपनी सामनी को छोड़के मेरी कामनी के साथ हमेशे अरम को गहें अरे रभा जी आपाज ना भाग और अमनी तर्थ को भी सहन ही पाहिए मैं जानता हूँ कि वो कभी शिकायद भी नहीं करेंगी अगर में लखी मुहपत को उनके तर्सिस तोप चाहेंगे उनके से और जानते पे मैं तुम्हारे कभी हूँ नहीं पाहु करेंगे को तुम्हारे के सोचा है